Hello everyone, my name is Megha Goyal and I welcome you all on my channel. My channel Divine Souls talk about this solution of your life. आप सभी को मेरा आत्मा नमस्ते. कमें सेक्शन में आत्मा नमस्ते जरूर लिखेगा. आज मैं लिखे आई हूँ आपके लिए टेरो रीडिंग रिलेटेट टू सोलर एकलेप्स और आपका जोडियक साइन. आपका जोडियक साइन Libra. आए जानते हैं Libra, सोलर एकलेप्स ठड़ियत एप्रिल को overall आपकी लाइफ में क्या new energies ले रहा है? क्या आपके लिए overall लेके आ रहा है यह सोलर एकलेप्स ठ़डियत एप्रिल को? Libra, आपकी लाइफ में यह जो सोलर एकलिप्स है यह सरन चेंज़ लेके आ रहा है, यह ट्रांसफोर्मेशन लेके आ रहा है, कुछ ऐसा जो कि आप सोचोगे नहीं और आपकी लाइफ में हो गया. ब्लूमिंग भी लेके आ रहा है, तो यह जो सरन चेंज़ जो सोलर एकलिप्स लेके आ रहा है, यह साथ में ब्लूमिंग के साथ आ रहा है, it means कुछ ना कुछ आपकी लाइफ में ऐसा पॉजिटिव चेंज लेके आएगा जो अभी तक आपने नहीं सोचा है, तो सरन चेंज है, ऐसा कुछ सा पैटन है, जो यह सोलर एकलिप्स उस पर दी एंड करेगा, उस पर एंड लगाएगा, उस पैटन को साइकल को ब्रेक करेगा, तो देखते हैं लेबरा, कहीं ना कहीं लेबरा, आपकी लाइफ में ना बहुत जादा एनर्जी जो थी ना बहुत, I would say, स्मू आप अपने आपको प्रूफ करने के लिए बहुत महनत कर रहे थे, तो उस महनत पे, उस स्रगल पे, यह जो है डिस्रेक्शन पे या आपकी लाइफ में जो अप्सेकल था, जो चीज रोक रही थी, उस पे यह आप पेस ब्रेक करेगा, इस साइकल को यह जो है, एंड करेगा आपकी लाइफ में ना कहीं ना कहीं अभी तक एक चीज कहते हैं कि बैलेंस ना बिगड़ावा था, या तो मनी बहुत खर्च हो रहा था, तो सेव नहीं हो रहा था, सेव हो रहा था तो खर्च नहीं हो रहा था, इस वाइसा वर्सा, तो कच्छना कुछ वो जो बैलेंस था वह कहीं नहीं हिलाव था उसको यह ब्रेक करेगा आपकी life में money related अभी तक issues चल रहे थे लिब्रा उसको भी यह ब्रेक करेगा कहीं नहीं आपकी life में opportunities आई जिस पे आप travel कर सकते थे या किसी का आप इंतजार कर रहे थे वह भी पूरा नहीं हुआ उस life cycle को यह end करेगा तो overall जो cycle आपकी जो break कर रहा है यह solar eclipse वो break कर रहा है अपने आप से जूज रहे थे उस जूजने को यह बंद करेगा अपने आप से ही आप लड़ रहे थे अपनी ही असूलों से भी लड़ रहे थे बहुत से लिब्रा थे लिब्रा जो sign है ना वो sign ही balance का है वो sign ही एक हर चीज बैलेंस चाहता है लिब्रा जो है और उस चक्कर में मैं देख रही हूं आपकी जो energy सीना आप अपने आप से जूज रहे थे यह सही है गलत है मैं करूं नहीं करूं अपने आप से अपने आपको प्रूफ करने में चल रही थी आपकी जो energy सीना वो अपने उपर खर असे करूँ उस cycle को यह end करेगा आप देखते हैं लिब्रा आपके लिए जो solar eclipse है वो क्या new cycle लेके आ रहा है क्या नही अनर्जिस लेके आ रहा है क्या नही पैटल लेके आ रहा है कि आपको प्यार में धुका मिलेगा कोई ना कोई अगर जो लव बॉंड में है जिनका अफेर्स चल रहे हैं उनको धुका मिलने की संभावना है कहियों के दिल तूटने की भी संभावना है इवन जो लोग रिलेशनशिप में हैं उनके रिलेशनशिप में थोड़ा सा खटास मैं देख रही हूं कि मन मुटाब होने के चांसेज हैं इस सोरल एकलिप्स के दौरान इसकी जो अनर्जीज हैं यह जो सोरा एकलिप्स है लिब्रा आपके लिए थोड़ा सा जगलिंग लेके आएगा आपको अपनी डिजीजन पर जगल करने की जरुवत पड़ेगी अभी मैं देख रही हूं उसको और पारी हूं तो मैं देख रही हूं कि अगर मैं रिलेशनशिप की बात कर रही थी तो मैं देख रही हूं की जो लिब्रा आप लिब्रा अगर मैं काज आपके देख रही हूँ थोड़ा सा मैं गराना नहीं चाहरी है आप फोड़ा सी में को अनर्जी जो ही दिख रही है मुझे यह सोलर एकलिप्स यह नहीं दिख रहा कि वाओ आपकी साइकल में चेंज होगा हां आप जो स्ट्रगल कर रहे थे उस साइकल पर ब्रेक लगाएगा लेकिन आपको फिर से बोल रहा है कि बैलेंस करना एक अच्छा बैलेंस करना अभी तक आप अच्छा बैलेंस नहीं कर पा रहे थे राइड आप स्ट्रगल कर रहे थे आप अंदर या अंदर जूझ रहे थे लेकिन आप जो सोलर एकलिप्स आ रहा है इसकी जो एनर्जी जारी है वह आपको सिखाएंगी कि बैलेंस कैसे करना है आपको सिचुएशन को बैलेंस करने की जरुद पड़ेगी इस आप से साथ काइंस करेंगे बहुत निबरास का मैं बोलूँगी कि कही न कहीं उन्हें थोड़ा साइंस्वामिया होने की जांसेज मेरे को दिख रहे हैं यह जो सोलर एकलिप्स जो टाश्वरमिशन लेके आ रहा है तो कहीं न कहीं मुझे इस आम्निया के चांसेज तो इसको maintain करने की बहुत जरुवत है तो आईए देखते हैं कि इन energies को कैसे balance किया जाए ऐसा क्या करो आपकी solar energies लेके जो आ रहा है आपकी light melebriance जो यह new cycle new pattern जो लेके आ रहा है उसको overall balance कैसे करो जो इसको overall energies की मैं अगर मैं बात करूं तो overall energies मुझे लग रहा है April में जुम जुम जुलाई तीन महीने के बाद जो इसका इंपक्त है जो लिब्रियंस आपके उपर solar energy का solar eclipse का जो इंपक्त हा रहा है वो 3 months रहेगा 3 months के बाद automatically जो है आपको यह जो struggle है balance है इसको आप निकल पाओगे राम से तब तक के लिए मैं बोलूंगी कि थोड़ासा आप जो है grounded हो के चलिए थोड़ासा energies को subtle करके चलिए meditation करके चलिए that will be good for you लेपरा सो कमें सेक्शन में जरूर लिखेगा कि यह reading आपके लिए कैसे रही तब तक के लिए खुश रहें मुस्कुराते रहें और अपनी positive energies यह फैलाते रहें जिल लोगों ने अभी तक अपना चैनल divine source subscribe नहीं किया है वो तुरंत करें और bell notification को भी प्रेस करें जिससे आपको मेरी वीडियो समय सबे पर मिल कि रहें like and share this video do not forget to subscribe to my channel my name is Megha Goyal I am an astrologer, numerologist, past life therapist, vastu and fengshui expert, karoka reader, psychic healer and a life coach Angel's love for everyone, Atma Namaste